महाभारत की वो युद्धा जो मरनी के बाद एक रात के लिए जिंदा हुए थे आईए जानते हैं महाभारत की युद्ध में बहुत से युद्धा वीरगती को प्राप्त हुए थे जिसमें कौरों के साथ साथ पांड़ों की पच से लड़ रहे कई उधाओं की भी मृत्ति हो गई थी महाभारत युद्य के बाद घृत राष्ट, गंधारी, संजय, कुंती और विदूर सभी वन में जाकर बस गए और हस्तिनापूर का राजा बने युधिस्टिर एक बार सभी पांड़ों को उनकी माता से मिलने की इच्छा हुई इसलिए सारे पांड़ों जंगल में पहुचे जहां उन्हें देखते ही विदूर ने अपने प्रार त्याक दिये और धर्मराज की रूप में युधिस्टिर में समाहित हो गए महरसी वेद ब्यास वहाँ पर आए और युधिस्टिर में विदूर के समाहित हो जाने की बाद बताई और जिसके बाद उन सभी को मन चाहा वर मांगने को कहा महरसी वेद ब्यास की ये कहते ही गरित राष्ट और गांधारी ने अपनी मरे हुए बच्चों को देखने की इच्छा जताई उसी की साथ कुन्ती ने भी अपने मृत बच्चों को देखने की इच्छा जताई महरसी वेद ब्यास सभी को लेकर गंगा की किनारे पहुचे और जैसे ही रात हुई महरसी वेद ब्यास उस गंगा में प्रवेश किये और सभी मृत्य जनु का नाम लेकर उन्हें पुकारा और फिर थोड़ी ही देर में भीस्म, द्रोडाचार्य, कर्ड, दुर्योधन, दुस्सासन, अभिमन्यू, गरित राष्ट के सभी पूत्र, घटोत कच, द्रौपती के पाँचो पूत्र, राजा दुरुपद, सकुनी, सिखंडी, आदी वीर युध्धा जल से बाहर निकलाए उन सभी के मन में किसी भी प्रकार का अहंकार वक्रोध नहीं था, सभी के मन में अपने मृत्य परिजनों को देख कर उनकी हिर्दय में हर्स चागया, पूरी रात अपने मृत्य जनों के साथ समय बिताने के बाद उनको संतुष्टी हुई, दोस्तों वीडियो अच्छा रुली